हेलो दोस्तों, मैं anilsaini और स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल पर engineer at site. और मैं आज आपके लिए लेकर आया हूं ESTIMATE का पार्ट सेकंड। और आज मैं इस इस पार्ट टू में आपको बताऊंगा कि साइट पर कुछ ऐसे पॉइंट जो अक्सर यूज़ किए जाते हैं। जैसे कि मैं स्टार्टिंग करता हूं कि अब हम किसी भी ESTIMATE को करने से पहले हम ये आइडिया लेते हैं कि हमारे उस project को जब स्टार्ट करेंगे तो उसकी एक्चुअल कॉस्ट क्या होगी। एक्चुअल कॉस्ट हम ये समझते हैं कि एक्चुअल कॉस्ट क्या होती है। जब भी हम ESTIMATE करते हैं तो ESTIMATE करने के टाइम पे जो भी कॉस्ट हमारी निकलती है तो वो होती है हमारी एस्टिमेटेड कॉस्ट। हम उसको बोलते हैं एस्टिमेटेड कॉस्ट, या फिर हम हिंदी में कह सकते हैं अनुमानित, अनुमानित या फिर संभावित कॉस्ट। जो भी हम निकालते हैं वो हमारी अनुमानित और संभावित कॉस्ट हो जाती है। और जब हम एक्चुअल कॉस्ट निकालते हैं तो एक्चुअल कॉस्ट निकालते समय हम ये कंपेयर करते हैं कि जो हमारी एक्चुअल कॉस्ट है और ESTIMATE कॉस्ट, इन दोनों में डिफरेंस कितना होता है। कि अगर एक्चुअल कॉस्ट हमारी ज़्यादा आ रही है एस्टिमेटेड कॉस्ट से तो हमारा ESTIMATE जो है वो अच्छे तरीके से नहीं किया गया है। और अगर जो हमारी एस्टिमेटेड कॉस्ट आ, कुछ ज़्यादा आ जाती है एक्चुअल कॉस्ट है, तब भी हमारा ESTIMATE जो होता है कुछ गलत ESTIMATE हो चुका है हमारा। तो इसलिए हमें हमें इन बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होता है कि हमें एक्चुअल कॉस्ट लगभग लगभग एस्टिमेटेड कॉस्ट के बराबर आनी चाहिए। तो अब हम उन पॉइंट्स के बारे में आज डिस्कस करेंगे जिन पॉइंट्स की वजह से हमारी जो एस्टिमेटेड कॉस्ट लगभग लगभग एक्चुअल कॉस्ट के बराबर आ जाती है। तो सबसे पहला पॉइंट जो है वो मैं बताता हूँ आपको, जो हमारी एक्चुअल कॉस्ट और ESTIMATE कॉस्ट में डिफरेंस बताता है। सबसे पहला पॉइंट होता है हमारा MATERIAL. जो हमारा MATERIAL होता है उस MATERIAL की कॉस्ट से कितना डिफरेंस आता है इन कॉस्ट में। तो सबसे पहले MATERIAL के बारे में, MATERIAL जब हम किसी project को स्टार्ट करते हैं तो हमें उसमें MATERIAL जो होते हैं, हम दो प्रकार के MATERIAL को यूज़ करते हैं। पहला होता है नंबर वन क्वालिटी का और दूसरा होता है हमारा सेकंड क्वालिटी का। अब हमें ये चूज़ करना होता है कि हम कैसे project के लिए किस टाइप का MATERIAL यूज़ करेंगे जिससे हमारी कॉस्ट ज़्यादा ना आए उस project के लिए।
तो दोस्तों मैंने बताया कि आपको Material जो होता है आपका एक फर्स्ट क्वालिटी होता है, एक सेकंड क्वालिटी होता है। तो आपको आपको जैसा project है उसके अकॉर्डिंग आपको चूज़ करना होगा कि आप उसमें Material किस क्वालिटी का लगाना चाहते हैं। क्योंकि दोस्तों सबसे ज़्यादा जो Material की कॉस्ट आती है वो इसी में आती है, क्योंकि Material की कॉस्ट जो होती है वो आपकी अप्रोक्सीमेट पैंसठ से लेकर के सत्तर परसेंट जो कॉस्ट आएगी ना पूरे project की, वो इसी Material कॉस्ट में ही आती है। और जो आपकी कोई भी आपका गवर्नमेंट project है या फिर हम कह सकते हैं कि प्राइवेट project, इन दोनों की कॉस्ट में जो डिफरेंस आता है वो इस वजह से आता है क्योंकि जो आपके गवर्नमेंट project होते हैं, जो आपके गवर्नमेंट project होंगे उन गवर्नमेंट project के लिए कोई भी CONSTRUCTION Material होंगे उन पर आपको जो भी टैक्स देने होते हैं वो नहीं होते। टैक्स जो है गवर्नमेंट project पर नहीं लगता है। जैसे कि आप कोई भी project के लिए Material ला रहे हैं उन पर उनके लिए टैक्स नहीं लगता है, इसलिए गवर्नमेंट project थोड़े से इकोनॉमिक हो जाते हैं। और आपके जो प्राइवेट project होंगे, प्राइवेट project के लिए आपको वो टैक्स जो है जो आप गवर्नमेंट project के लिए पे नहीं करते हो वो टैक्स आपको उसमें पे करने होते हैं। तो इसलिए आपका जो है ये project कॉस्टली हो जाता है। Material से ये डिफरेंस आता है आपका एक्चुअल और एस्टिमेटेड कॉस्ट में। और दोस्तों एस्टिमेटेड कॉस्ट निकालने से पहले हम सॉरी एस्टिमेटेड कॉस्ट निकालने के बाद जब हम एक्चुअल कॉस्ट देखते हैं वो डिफरेंस किसकी वजह से आता है, वो डिफरेंस इस वजह से भी आ जाता है कि जो हमारा ESTIMATER है वो अपने इस वर्क को ESTIMATE करने के वर्क को कितने अच्छे तरीके से करता है, कितनी श्योरिटी से करता है। अगर वो परफेक्टली तरीके से ESTIMATE करता है तो उसके ESTIMATE में ज़्यादा डिफरेंस नहीं आता है। तो दोस्तों सेकंड पॉइंट के बारे में डिस्कस करना चाहूँगा। सेकंड पॉइंट होता है हमारा Frieght. Frieght मतलब होता है ढुलाई। जब हम किसी भी project को बनाना शुरू करते हैं तो हमें उस project को बनाने के लिए Material की रिक्वायरमेंट होती है और वो Material जो हम किसी दूसरी जगह से लेकर आते हैं तो इस इस बात का भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है कि आप project आपका यहाँ पर बन रहा है, यहाँ पर आपका एक project बन रहा है और आप इस project को बनाने के लिए आप इस दूरी इतनी यहाँ से Material को लेकर के आ रहे हैं और इस project को बनाने के लिए जो Material आप लेकर आ रहे हैं उसके बीच में जो डिस्टेंस है वो अगर ज़्यादा हो जाती है, अगर वो डिस्टेंस ज़्यादा होगी तो उसमें Material की कॉस्ट के साथ साथ में जो कॉस्ट एक्स्ट्रा आती है वो आपके ESTIMATE कॉस्ट या फिर हम कह सकते हैं कि आपके एक्चुअल कॉस्ट को बढ़ा देते हैं। तो कुछ ये पॉइंट्स होते हैं जो एक्चुअल कॉस्ट पे भी इफेक्ट डालते हैं। तो दोस्तों अब मैं इसके बाद थर्ड पॉइंट पे बात करना चाहूँगा। जो हमारा थर्ड पॉइंट होता है वो होता है मशीन्स Machine और टूल्स, जो हमारे Machine और टूल होते हैं वो जब भी हम किसी भी project पर वर्क करते हैं तो सबसे ज़्यादा इफेक्ट जो पड़ता है मशीन्स और टूल्स की वजह से पड़ता है। अगर हमारे पास प्रॉपर मशीन्स नहीं हैं, प्रॉपर Machine या फिर टूल्स नहीं हैं, तो हम जब भी किसी काम को करेंगे तो अगर हम आप एक एग्जांपल लेकर के चलते हैं, आपको ये एक project बनाना है, ये एक दीवार बनानी है, इस दीवार के लिए आप मसाला तैयार करेंगे तो जो आप मसाला इस दीवार को बनाने में मशीन्स की हेल्प से बनाओगे वो आपको टाइम भी कम लगेगा, लेस टाइम होगा और एफर्ट्स भी कम करने होंगे और वर्क प्रोग्रेस भी आपकी ज़्यादा होगी। वर्क प्रोग्रेस ज़्यादा होगी, एफर्ट्स कम करने होंगे, टाइम भी कम लगेगा। और अगर हम इन Machine और टूल्स को यूज़ नहीं करते हैं, हम सोचते हैं कि लेबर से ही काम करा लेंगे, तो हमारा टाइम भी, एक तो टाइम ज़्यादा लगता है, एफर्ट्स ज़्यादा लगता है और वर्क प्रोग्रेस जो होती है वो कम आती है। इसलिए दोस्तों हम जब भी किसी project पर काम करते हैं तो वहाँ पर मशीनों का और टूल्स का होना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि इससे हमारे project की जो कॉस्ट होती है इस पर बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। अब मैं आपको बताना चाहूँगा जो हमारे फोर्थ पॉइंट है, फोर्थ पॉइंट होता है आपका लेबर। फोर्थ पॉइंट होता है आपका लेबर, कि लेबर के होने और ना होने से क्या इफ़ेक्ट पड़ता है और कितनी लेबर होनी चाहिए, कैसी लेबर होनी चाहिए। अगर आपके पास जो स्किल्ड लेबर है, आपको कोई वर्क कराना है, अगर आपके पास स्किल्ड लेबर नहीं है तो आपके project की जो प्रोग्रेस होगी उस पर इफ़ेक्ट पड़ेगा। और अगर आपकी लेबर थोड़ी सी नॉलेजेबल नहीं है किसी वर्क को करने में, अगर उसे नॉलेज नहीं है तब भी आपकी प्रोजेक्ट रिपोर्ट जो होगी वो डाउन चली जाएगी। और अगर आपकी लेबर जो है न्यूट्रल टाइप के रहते हों, एक्टिव ना रहते हों, तो भी आपकी प्रोजेक्ट रिपोर्ट जो डाउन चली जाती है। और अगर आपकी लेबर है वो केयरफुल किसी वर्क को अगर नहीं करते हैं, केयरफुली नहीं रहते हैं किसी काम के प्रति, तब भी आपकी प्रोजेक्ट रिपोर्ट जो है डाउन चली जाती है। अगर हम इनके ही अपोजिट में अगर देखा जाए, अगर आपकी लेबर स्किल्ड है तो आपकी वर्क प्रोग्रेस हाई होगी, नॉलेज है तब भी वर्क प्रोग्रेस हाई होगी, न्यूट्रल नहीं एक्टिव रहते हैं तब भी वर्क प्रोग्रेस हाई होगी, और अगर केयरफुल रहते हैं, हर काम को केयरफुल तरीके से करते हैं तो प्रोजेक्ट रिपोर्ट अच्छी बनती है और आपका वर्क प्रोग्रेस भी अच्छा होता है। तो दोस्तों आपने देखा कि लेबर के स्किल, नॉलेज और एक्टिव और केयरफुल होने से कितना इफेक्ट पड़ता है, और इसी का इफेक्ट जो है हमारी LABOUR COST, लेबर का इफेक्ट जो है हमारे एस्टिमेटेड और या फिर हम कह सकते हैं एक्चुअल कॉस्ट पर भी इफेक्ट पड़ता है। अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो हमारी LABOUR COST होती है, जब हम ESTIMATE करते हैं तो हम ESTIMATE में एस्टिमेटेड हम जो लेते हैं वो थर्टी से लेकर थर्टी फाइव परसेंट जो है वो LABOUR COST होती है हमारी। इसमें आपकी LABOUR COST जो है थर्टी से लेकर थर्टी फाइव परसेंट जो होगी वो आपकी LABOUR COST होती है। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों आपके लिए कि जो आपके नंबर फिफ्थ ओवरहेड्स। ओवरहेड्स क्या होते हैं? ओवरहेड्स वो होते हैं कि जो हमारे ऊपरी खर्चे हो जाते हैं। ऊपरी खर्चे कौन कौन से होते हैं उनके बारे में आपको बताता हूँ कि ऊपरी खर्चों में कुछ ऐसे खर्चे आ जाते हैं जैसे हमारे वहाँ पर कुछ अनप्लान्ड इवेंट हो जाते हैं, अनप्लान्ड इवेंट हो जाएंगे, या फिर कोई एक्सीडेंटल केस होगा, और या फिर जो हमारे लेबर जो है वो किसी हड़ताल पर चले जाती है, हड़ताल हड़ताल पर चली जाती है, या फिर वो अपनी मांग के लिए आ, का, काम पर आना बंद कर देते हैं। तो कुछ ऐसे ही हमारे ओवरहेड्स होते हैं जिन्हें हमें पूरा करना होता है, क्योंकि अगर किसी का एक्सीडेंट होता है तो हमें उसके खर्चे उठाने होते हैं, उसका इलाज कराना होता है। अनप्लान्ड इवेंट भी कुछ इसी तरीके से होते हैं। हड़ताल में भी हम अगर लेबर की मांग को अगर पूरा नहीं करेंगे तो लेबर हमारे प्रोजेक्ट के प्रोजेक्ट की वर्क प्रोग्रेस में बाधा डालती हैं। तो हमें इन ओवरहेड्स का भी ध्यान रखना होता है और इन ओवरहेड्स के ज़्यादा होने।
हमारे ओवरहेड्स होते हैं, मैं उनके बारे में बता दूं आपको कि ओवरहेड्स जो होते हैं पूरे प्रोजेक्ट में हमारे दस से लेकर पंद्रह परसेंट जो है हमारे ओवरहेड्स ही आते हैं। अब दोस्तों मैं आपको लास्ट पॉइंट बताना चाहूँगा। जो हमारे लास्ट पॉइंट है वो है सिक्स्थ नंबर, वो आपका MANAGMENT. आपका जो MANAGMENT है वो साइट पर किस टाइप का है, आपका साइट पर जो MANAGMENT है वो कैसा है। आपका जो MANAGMENT है अगर वो आपकी लेबर को ध्यान रखता है कि लेबर आपकी काम कर रही है कि नहीं कर रही है, क्योंकि कुछ लेबर ऐसी होती है कि जो किसी MANAGMENT के अभाव में आकर के कहीं भी बैठे रहते हैं, या फिर अगर आ, कोई काम करना है तो उसको अगर दस मिनट का वर्क होगा, दस मिनट की जगह वो एक घंटा लगा सकते हैं, दस मिनट के काम को करने में एक घंटा लगा देते हैं। तो ये सब ध्यान रखना होता है। आपके जो मैनेजर होते हैं, मैनेजर ध्यान रखेंगे सुपरवाइज़र का, फोरमैन का, इन सब का। अगर वो अच्छे ढंग से इनको आ, कंट्रोल करके रखते हैं तो आपका जो वर्क प्रोग्रेस है बहुत ही अच्छे तरीके से होता है और वर्क प्रोग्रेस जो होता है हाई होता है, आपका project भी लेस टाइम में कंप्लीट हो जाता है। और अगर MANAGMENT इन बातों का ध्यान नहीं रखता तो आपके जो मशीन्स टूल्स होते हैं वो क्या हो जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं, क्योंकि जब उनका कोई ध्यान नहीं रखेगा तो ख़राब हो जाएंगे। और जब आप दूसरी जगह project को काम को स्टार्ट करेंगे तो आपके जो टूल्स हैं वो बिल्कुल बेकार हो जाएंगे, फिर दोबारा से आपको टूल्स ख़रीदने होंगे। इससे क्या होगा, आपकी खुद की कॉस्ट बढ़ जाएगी और आपके लिए वो कॉस्ट बढ़ जाना एक बड़ा ही ऐसा मुश्किल काम होता है, क्योंकि अगर आप हर बार अप, अपने project की कॉस्ट को जितनी एस्टिमेटेड कॉस्ट है उससे बढ़ा करके आती है तो आपका जो रिकॉर्ड होता है, आप अगर गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्टर हैं तो उसमें भी ख़राब होता चला जाता है, प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर हैं तब भी आपका रिकॉर्ड ख़राब होता चला जाता है। क्योंकि इससे क्या होता है, अगर आपका रिकॉर्ड ख़राब हो जाता है तो जो कॉन्ट्रैक्ट देता है वो आपकी इस रिपोर्ट को देख करके आपको कॉन्ट्रैक्ट देने से थोड़ी बहुत आनाकानी कर सकता है। इसलिए दोस्तों आपको इन बातों का ज़रूर ध्यान रखना होगा। ये आपके कुछ छः पॉइंट्स हैं, इन पॉइंट्सों को ध्यान में रखकर ही आप अगर कॉन्ट्रैक्ट लेते हैं तब भी आपको ये ध्यान रखना होगा। अगर आप ESTIMATER हैं, एस्टिमेटेड बनना ESTIMATER बनना चाहते हैं तब भी आपको इन बातों का ध्यान रखना पड़ेगा। इसलिए दोस्तों मेरी आपसे यही गुजारिश है कि आपका जो ESTIMATER हो वो स्किल हो, नॉलेजेबल हो, एक्टिव हो और आपकी लेबर जो है वो भी स्किल्ड हो, नॉलेजेबल हो, एक्टिव हो और केयरफुल हो अपने वर्क के वर्क के प्रति। तो दोस्तों आज आपको मेरी वीडियो कैसी लगी और मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, जिससे मैं ऐसी ही वीडियो आपके लिए लाता रहूं और मैं आपके लिए जल्द ही लेकर आऊँगा estimated part third. Thank you दोस्तों।